2011 का वल्लकप जब टीम इंडियान जीता तब ये साफ हो गया था कि अब एक नई टीम तयार की जाएगी क्योंकि तब के कप्तान MS धोनी यही चाते थे वल्लकप खत्म होने के ठीक बाद धोनी ने इस और कदम भी बढ़ा दिये जब उन्होंने कहा कि मैं सचिन, सहवाग और गंबीर को एक साथ प्लेइंग 11 में नहीं खिला सकता हूँ 2012 खत्म होते होते धोनी ने अपनी टीम बना ली थी और एक नई ओपनिंग जोडी ने जन्म लिया था यहां वीरू नहीं थे लेकिन गब्बर जरूर थे रोहित सर्मा के साथ शिकरदवन आये और इन दोनों ने क्रिकेट फैन्स को वही भरोसा दिया जो सचिन सोरव सहवाग गंबीर की ओपनिंग जोडी दिया करती थी बीते दिनों जब शिकरदवन ने इंटरनेशनल क्रिकेट से अलविदा लेने का एलान किया तब यही सवाल मन में उठा कि आखिर भारते क्रिकेट फैन शिकरदवन को कैसे ग्याद करेंगे एक ऐसा ओपनर जिसने लगातार 6 साल ऐसी तबहाई मचाई कि कई रिकोर्ट तूड गए एक ऐसा बाय हात का बल्ले बाज जिसने गाउगली के ओफस्वाइड वाले गेम को भूलने नहीं दिया या फिर एक ऐसा टेस्ट ओपनर जिसने अपने पहले ही टेस्ट मैच में ऐसी बेटिंग की कि कंगारू जीवन में कभी भूल नहीं पाएंगे ये तो हुए अभी की कानी है लेकिन शिकरदवन काफी पहले से क्रिकेट के दुनिया में च्छाय हुए थे 2004 के अंडर 19 वर्ल्ड कप में शिकरदवन ने तीन शतक बनाये थे और 505 कुल रन बनाये थे तभी से उनके चर्चे थे दिल्ली की टीम में गंबीर और सेवा खेला करते थे तो तीसरा बड़ा नाम शिकर का ही था अपने ओफ साइट के गेम के वज़े से वो लगतार सुर्चियों में रहे लेकिन टीम इंडिया में एंट्री थोड़ी लेट मिली क्योंकि तब की टीम इंडिया वैसे ही काफी बड़ी और मजबूत थी 2010 में जाकर शिकरदवन को मौका मिला लेकिन रन नाइन बने तो वो भार हो गये और फिर सीधा तीन साल बाद ही जगा मिली और फिर यहाँ पर आया वो वाला टेस्ट मैच जिसका जिक्र हमने शुरुआत में किया था और उस्टेलिया टेस्ट सीरीज खेलने के लिए भारत आयोई थी टेस्ट सीरीज में मौका दिया गया शिकरदवन को मौहाली में शिकरदवन का डेब्यू हुआ और उन्हें वंडे के डेब्यू की कसा यहाँ पर पूरी कर दी शिकर के बल्ले से सिर्फ 85 बोल में टेस्ट सेंचुरी निकली और कई रिकॉर्ड टूड गए इसके बाद शिकरदवन की किस्मत बदल गई थी धोनी ने फिर उन्हें वंडे टीम में बुलाया IPL में फिक्सिंग के बाद जब टीम इंडिया चैंपिन्स ट्रोफी खेलने के लिए इंगलेट पहुचे थी तब धोनी ने धवन और रोहित को अपनिक पार्टनर बनाया और उसके बाद जो हुआ वो तो आप जानते ही हैं भारत ने वो चैंपिन्स ट्रोफी जीती शिकरदवन उस टूर्णमेंट के हीरो थे उसके बाद शिकरदवन नहीं रुके वन्डे वल्ड कप 2015 हो या फिर फिर से चैंपिन्स ट्रोफी 2017 शिकरदवन भारत के लिए ICC ट्रोफी के हीरो थे 2019 का वल्ड कप भी कुछ ऐसे ही शुरू हुआ था जहां दवन ने सैंचुरी मारी थी लेकिन बाद में उन्हें चोट लगी और फिर वो भार हो गए बस 2019 वल्ड कप के बाद से शिकरदवन के लिए चीजे बदल गई थी क्योंकि अब टीम इंडिया का निजाम बदल चुका था और उसके बाद चीजे फ्यूचर के हिसाब से आगे बढ़ रही थी रोहित ओपनर रहे लेकिन शिकरदवन पीछे चूड गए थे और पिछले करीब तीन से चार साल में धवन टीम में कभी आये और कभी गए लेकिन 2013 से 2019 तक का एक ऐसा पीरिड रहा जहां शिकरदवन ने राज किया शिकरदवन का रिकोर्ड अगर आप देखेंगे तो उनके नाम करीब 7000 बंडे रन है जिसमें 17 शतक शामिल है टेस्ट में भी 5000 रन और T20 में 1800 के करीब रन है रोहित शर्मा के साथ शत्किय ओपनिंग साजधारी हो या फिर बतोर ओपनिंग पार्टनर सबसे जादा रहा हो शिकरदवन उस रिकोर्ड लिस्ट में हमेशा शामिल रहे हैं जहां पर उनका नाम हमेशा टॉप पर रहा है 2013 से 2019 तक हर जगा रिकोर्ड देखेंगे तो धवन के आगे करीब 50 की ओसत से रन होंगे 2-3 शतक भी लिखे होंगे IPL में भी शिकरदवन के करीब 7000 के करीब रन है वहां भी उनके नाम ऐसे नजाने कई रिकोर्ड हैं फिर चाहे वो बाउंड़ी से जुरा हो या फिर रनों से जुरा शिकरदवन एक ऐसे सितारे रहें जिन्नोंने कम समय में टीम इंडिया के लिए कमाल किया और कई रिकोर्ड अपने नाम किये लेकिन अपनी निजी जिन्दगी में धवन में कई तुफान झेले, अपने बच्चों से दूर हुए, लेकिन इन सब के बावजूद उनके चेहरे पर हमेशा एक मुस्कान रही और वो अपना काम करते रहे। आज जब उन्होंने इंटरनाशनल क्रिकेट छोड़ा तो हर किसी के सामने वो तमाम सेंचुरी, वो तमाम गबर के जशन याद रहे और हर किसी ने इस गबर को सलाम ही किया। फिलाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ शुक्रिया।